तो देखिए, मैं बनाने वाली हूँ आज कैबेज की सब्ज़ी और कैबेज में मैं डालने वाली हूँ थोड़े से हरे मटर जो फ्रोज़न है और यहाँ पे मैंने ली हूँ एक आलू, टमाटर ली हूँ एक, चार से पाँच मिर्ची ली हूँ, हरी मिर्ची और एक प्याज ली हूँ, ठीक है? तो आइए स्टार्ट करते हैं बनाना और कुछ मसाले जाएँगे तो वो मैं डालते भी जाऊँगी और आपको बताते भी जाऊँगी, ठीक है? तो देखते हैं कैसे मस्त वेजिटेबल की मस्त मस्त गोभी की सब्ज़ी बन के रेडी होती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और मैंने रख दी हूँ कढ़ाई कढ़ाई में डाल दूँगी दो चम्मच तेल। तेल गरम होने के बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ जीरा। आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। और इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाएँगे गाइस, थोड़े ही मसालों में हमारी अच्छी सी वेज तरकारी बन के रेडी हो जाएगी कैबेज। ऐसे तो कैबेज, आलू और मटर बनाते हैं, है ना? कैबेज नहीं, फुल गोभी। <laughs> फुल गोभी में आलू मटर बनाते हैं, आज बनाते हैं कैबेज में, पत्ता गोभी में। तो ये तड़क गया है जीरा, जीरे में डाल देंगे। अभी ये जो प्याज कटिंग करके रख दी हूँ, ये मैं डाल दूँ। प्याज को थोड़ा लाल होने देंगे, थोड़ी गुलाबी होने देते हैं प्याज, ओके। तो देखिए ये हमारी प्याज हो गई है गुलाबी। गुलाबी से भी थोड़ी कम कच्चापन खत्म हो गया है हमारी प्याज का, कच्ची प्याज का। अभी मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता डालने से भी सब्जियों में अच्छी खुशबू आती है। और इसी में मैं डालूँगी अभी आलू। आलू को भी प्याज के साथ अच्छे से भून लूँगी, ओके। आलू डाल देंगे और इसको अच्छे से तलने देंगे। प्याज के साथ आलू भी अच्छे भूनेंगे, क्योंकि आलू गलने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए पहले आलू ही डाल के प्याज के साथ भूनेंगे।
दो चार मिनट इसे भूनते हैं, ओके? तो ये देखिए मैंने तीन से चार मिनट ये अच्छे से आलू के साथ प्याज के साथ आलू तल ली, भून ली, ओके? तो ये प्याज भी हमारी और गोल्डन हो गई और गुलाबी हो गई और आलू भी थोड़े फ्राई हो गए तेल के साथ, ठीक है? इसलिए पहले से प्याज को ज़्यादा लाल नहीं करेंगे, नहीं तो और आलू के साथ भूनने में और लाल हो जाएँगी प्याज ना, इसलिए। अभी इसमें मैं डालने वाली हूँ मिर्ची और दूसरे मसाले भी डालते हैं। ज़्यादा इसमें मसाले कुछ जाने वाले नहीं है। थोड़ी सी मैं डाल रही हूँ इधर जीरा पाउडर। ओ नो, हल्दी पाउडर भी थोड़ी डालेंगे और सिर्फ़ जरा सी लाल मिर्ची पाउडर, बहुत नहीं डालना, जरा सी डालना, ओके? और नमक यहाँ डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और इसी में मैं मटर भी अभी डालने वाली हूँ, मटर भी डाल देंगे, थोड़े से लियो मैंने। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी ले सकते हैं आलू की, मटर की, कैबेज की, ओके? इन सबको भून लेंगे। और इसी में अभी मैं टमाटर भी डालने वाली, टमाटर एक जो काट के रखी थी वो। थोड़ी देर इसे भूनते गई तो इसे मैंने दो तीन मिनट भून ली हूँ। अभी मैं इसे ढक कर दम पे रखने वाली हूँ तीन से चार मिनट, ठीक है? पानी वानी कुछ नहीं डालेंगे, ऐसे ही रखेंगे। तो यहाँ पे दो मिनट हो गए हैं, इसे मैंने दम पे रखी थी, दो से तीन मिनट ही हो गए रहेंगे। और ये देखिए आलू भी देखते हैं टूट जा रहे हैं, अंदर से जैसे थोड़े से रहते हैं ना वैसे बाकी है तो। और टमाटर भी नरम हो चुके हैं। अभी इसमें हम डाल देंगे कैबेज। कैबेज मैंने धो के छन्नी में रख दी थी और अच्छे से बारीक काटने का है कैबेज। जितना आप अच्छा काटेंगे ना अच्छी बनेगी, मोटी मोटी अच्छी नहीं लगती। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अच्छे से मिक्स कर देंगे और अभी इसमें कैबेज का भी पानी छूटेगा। तो इसमें पानी वानी कुछ नहीं डालना है, इसी में ये पकेंगी और जो आलू में थोड़ी सी कसर है वो भी गल जाएँगे, ठीक है? तो अभी इसे हम रखते हैं दम पे तीन चार मिनट, ओके? तो चलिए देखते हैं हमारी तरकारी बन के रेडी हो गई है। और मैंने इसे दो तीन मिनट के बाद देखी थी, थोड़ा सा एक चम्मच हिला के फिर वापस ढक के रख दी थी, ओके? तो ये हमारी बन के रेडी है और कैबेज भी गल गई है। कैबेज को टाइम नहीं लगता, आपको मालूम है है ना? तो आलू भी देखिए गल चुके हैं अच्छे से हुँ? और मटर भी गल। तो ये मस्त हमारी बन के रेडी है कैबेज, आलू और मटर की सब्ज़ी। तो आप भी ज़रूर बनाइए, खाइए, ठीक है? और डिश आउट करके आपको बताती हूँ। इसमें डाल देंगे धनिया। डिश आउट करते हैं और आपको बताते हैं। तो कैसी लगी आपको सादी, सीधी, सादी और कम मसालों में बनने वाली ये मेरी कैबेज की तरकारी, ओके? तो मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ओके? और अगली रेसिपी के साथ मिलती हूँ। चलिए गाइस, अल्लाह हाफिज़।